जाने शारुखान का जो स्टारर फिल्म दिलबले दुलहनिया ले जाएंगे की कहानी और साथी जाने फिल्म से जुड़ी पाच रोचक बाते हिंदे फिल्मों की दुणिया में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्म में बनती रही है 1930 के दर्शक में दीबदास के साथ दर्शकों को एक पीरी ही की आसफल प्रेमि उप एक Yeah 1932 में सिनेवा बोलने के साथ ही प्रेम कहानियों का रिकोन करा का बन गया था जिसमें प्रेमी प्रेमि प्रेमि का और उनके मिलने की राम में रौड़ा अठकाने वाला तत्व आज की वॉल्यूट के प्रेम कहानियों में भी इस पॉर्मुले का इस्तमाल होता है कभी ये तत्वा खल नायों की रूप में होता है कभी जाती प्रदेश उच्छ नीच गरीब अमीर के रूप में 1944 के रदन सूपर हिट थी जिसका नायक गुविंद बेश्व समाज का था तो नायका गौडी राजपुत समाज की 1981 की एक दूजे के लिए तामिल भासी नायक और उत्तरभार्दिय नायके के मिलने में भाशा के साथ प्रदेश बाद रोड़ा बन जाता है बॉवी की नायक नायका या मेंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलने में अमीडी गड़ी भी बाधा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इंतहान से गुजरना परता है मध्याधारा में निन्वाताओं को मनना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलने से रोपने वाला तत्वर जितना ताकतवर दिखाया जाएगा फिल्म की सफल्टा के मौकी भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 साल पहले 20 ओक्टोबर 1995 को रिलीस हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फॉर्मिले को हरीश पर पटक दिया ये एक ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायका के मिलने को उच्चनीच अमिरगरी भी प्रदेश बाद जाती या धर्म रोकत ते नजर नहीं आती है उसमें नायका सिमरन का पिता बल्देव सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पिता धरंबिर मलोत्रा खुले विचारों का नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व परंपरावादी पिता दिखाता तो एम अगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिम्रन जी ले अपनी जिन्देगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोपने वाला तत्वा हलात है स्थीतिया है प्लाट्राम पर दो और ने नायका गती पकरते हुई ट्रेन के दर्वाजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हाल में दम साधे वैठे दर्शक इस तरह से फुल में हलात अपने चरम पर पौशती है हाला कि इस क्लाइमेक से निदेश अकादित्य चुपरा के पता यश चुपरा नखुश थे जिस तरह से इंग्लेंड एमरिका समेच विदेश में वैसे भारतिया ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराखों पर बैठा लिया है हिंदी सिनेमा की दुनिया में अबुत पुर्बो है ये अरॉप की खुपसूर्ती और पंजाब की खेतों में लहराती हरियाली से लवरेज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स आफिस पर इतिहास रज दिया मुंबाई के मराठा मंदिर में ये लगभग 22 सालों तक लगातार दिखाए जाती है इसमें हिंदी फिल्मों का चहरा मोहरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंग्लेंड और केनेडा में वसे पंजावियों का ध्यान में रख कर फिल्म हैं और उनके गाने बनाने का चलन चल परा फिल्मों में सरसों के खेत लहराने लगे और गानों में पंजावी शब्त कुरी और मुंडे ऐसे आम हुआ की सत्या जैसे पल में मराठी पडिवार से अपने यहां होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मिलती है वो कुरी इस फिल्म की कहानी जितनी दिल्चस्त है उसे जादा रोचक उसकी शूटिंग से जुरी किस्से है इस मौके पर आईए जानते फिर्म से जुरी 10 खास बाते के बारे में नंबर वन फिर्म के लिए पहली पसन नहीं थे शारुक फिर्म दिल वाले दुल्हनय ले जाएगी के सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारुक खन पहली पसन नहीं थे डाइरेक्टर आदिते चुप्राइस फिल्म में टॉम क्रूस को बतोर लीड कास्ट करना चाहते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम था The Brave Heart Will Take The Bright रखा गया था लेकिन आदितिया के पिता याज चुप्रा के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था क्योंकि फिल्म रोमांटिक थी और भारतीय दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाहते थे कि चौम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफि समझाने के बाद आदितिया पिता के बाद मान गए लेकिन जाब ही रोल शारुक को उफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी से शिकार नहीं किया उसके लिए आदित्या चुप्रा को शारुक के साथ चार बार मीटिंग करनी परी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्या के अगली पसंद सैफ अली खान थे लेकिन शायद किस वाच इसी कहते हैं इस फिर्म के जरीए ही शारुक खान को किंग आफ रोमेंस का कितब मिलना था नमबर 2 फिर्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिर्म का नाम पहले दब्रेवार्ट विल टेक दवराइट रखा गया था लेकिन अपने जवाने की मश्रूर अदाकार किरन खेर को यह नाम यह इससे ही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्या चुपरा से इसे बद पबदिश की गई बुक आदित्या चुपरा रिलीज, दिलवाले दुलनिय ले जाएंगे, में आदित्या चुपरा ने खुद किया है उन्होंने लिखा है किरन जी को ये आइडिया 1974 में आये फिर्म चार मचर शोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुझनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब मैंने उनसे कहा आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइडिल फाइनल हो गया वैसे टाइडिल काफी लंबा था लेकिन दर्शुकों को ये फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसकी शौर्ट फ्रॉम DDLJ कहना भी शुरू कर दिया खासकर उस बक्त की यू वाओ में दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे की जगा DDLJ कहने का ही चलन था नमबर थ्री हॉलिवड की फिल्म से प्रेडित था फ्लॉट सीन फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुक खान पर फिल्माया गया मशूर प्लॉट सीन एक हॉलिवड फिल्म से प्रेडित था इस टुबूत का उन्हें वो सीन याद रह गया जिसमें एक एक्टर की गर्फ्रेंट जा रही होती है और वो उसे टर्ण होने के लिए कहते है बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन के इंस्पायर होकर राज सिम्रन पर पलट सीन क्रियेट किया अग देया बताया जाता है कि DDLJ की स्क्रीप लिगने में आदित्या चुपरा को केबल एक महिनर क्या सुमय लगा था उसके साथ ही भारती सीने इतियास की ये पहली ऐसी फिर्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रड्यूस किया था तक्नीकी तोर पर तब से उसे बिहाइंड थ सीन के नाम पर जानते है आदित्या चुपरा की छोटे भाई उद्या चुपरा फिल्म में उनकी एसिस्टेंट थे जिनोंने मेकिंग रेकॉर्ड करने की जिम्मेदारी मली थी नमबॉर शारुक खान के किरतार की नाम की कहानी ऐसे लूदर चुपरा दिवालि दूलनिय ले जाएंगे में शारुक खान के केरदार का नाम राजी रखा है जो कि बॉलियोड में सबसे बरी सौमन राज कपूर किसे प्रेरीख था फिल्म में उनका पूरा नाम राजनत था जो की 1973 की फिल्म बोबी में रिशी कपुर के नाम से प्रेडित था फिल्म की एक सीन में अनुपम खेर शारुखान को अपने दादा पर दादा की पढ़ाई के नाकामियाभी के किस्से सुनाते हैं वह दरसल अनुपम खेर के संग अंकिल के नाम है जो की बकाई पढ़ाई में कुछ खास अच्छे नहीं थे वहीं पहली फिल्म थी जिसमें मंदीरावेदी ने बड़े परदे पर अपने एक्टिंग केरियर के शुडवाद की फिल्म में पहनी शारुप खान की खास पेमस ले दर जाके टुदै चोपरा ने कैलिफोर्निया की बेक साफल में हाल रेविट्सन के शोरूम से चार सो डॉलर में खरीदी की नंबर पाइक आर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रहे गई बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को वालिउट का सबसे दुर्वागेशाली अ उन्हों ने जितने फिर्म की नहीं है या मिलते मिलते रह गई जिसे की फिर्म दिवाना में शारुख आर्मान को भी इसा w आउडिशन वाले दिन परमीत सेठी बुटस जीन और वेस्ट को पहन कर आए और स्क्रीन टेस्ट में पास हो गए उसके बाद आर्मन की जगे परमीत को फिर्म में कास्ट कर लिया गया महेंगी लगार के रखना गाने में काजल के दिये मनीश मल उत्रा ने हड़े रंग का सूट डिजाइन किया लेकिन आधित्या चुप्रा ने कहा कि बंजावी परिवारों में लर्किया लाल मडून या गुलावी कप्रे पहनती है उसके बाद उन्होंने सूट का रंग बदलन इस फर्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सनम गुर्वाव में सूटिंग किया गया था Firstly Sachin, really honoured to have you here and you are an inspiration not only to budding cricketers but also people from every walk of life who believe in their dreams So thank you for everything that you've done for our nation and ladies and gentlemen Thank you, thank you and I would now like to invite on stage a woman with sparkling personality the general manager of marketing Tanishka Miss Ranjani Krishnaswamy The time magazine said that we've had champions, we've had legends but we've not had another Sachin from the first and they said we never will Thank you so much Sachin for being with us today on this momentous moment for us as we launch Celeste Our own journey of unmatched scintillation, brilliance and fire and who else could we be wanting to be spending the evening other than you Who is being the epitome of all of this in our life? So let me start off with a few questions that our audience would love to hear There's a very wonderful quote and I was blown over when I heard that You said when people throw stones at you, turn them into milestones I think that was so brilliantly put So how did this dream that you keep saying follow your dreams, if you believe in your dreams, your dreams will happen How did this journey start? What's your first memory of cricket and who discovered the spark in you? First of all, good evening to everyone When I walked here, the kind of reception that I got, I thought, you know, where are the empires? It felt like I was standing inside 1KD Stadium Thank you so very much for this warm reception What a special evening this is You spoke about who spotted this spark in me without any doubt It was my brother Ajit I remember the first time I held a cricket bat I was 3 years old or so My grip never changed It continued being that way right at the bottom of the handle Though my coach tried some stage in between to change my grip The moment he realized this is not working We went back to continuing to hold the normal grip Which worked for me But in my age group, in our building, we were playing tennis ball cricket I was batting well Reasonably well and scoring runs I'd like to believe that I was one of the main batters in our team But my brother Ajit was watching me You know, every now and then He would kind of keep an eye on me Because there were 2 age groups And my age group And then senior guys who would play alongside my brother In our building itself The dream was to join my brother's team That age group Go and bat there And hold my ground there Do not look out of place there So that's how it all started But without any doubt If we are talking about Somebody spotting that spark in me It has to be my brother Ajit True, our family knows us the best Our family is the wind beneath our wings Well said Sachin Matthew Hayden said I know God He bats at number 5 for India So what has been motivating you all these All those 24 years when you were playing for the country What kept you going? What's your What's the centre of your motivation that keeps you out there Up there all the time? It was my dream In 2000 In 1983 I was only 10 years old I did not know much about cricket I enjoyed playing the game But as far as the intricacies of the game was concerned I had no idea Everyone started jumping because we won the World Cup I also joined the party Not understanding the significance and the enormity of lifting the trophy I looked at Kapil Dev holding the World Cup And I said even one day I would like to do the same thing You know this is something I should start chasing And that's how my journey began Along the way there were a number of good moments There were not so good moments You know disappointments Unbelievable moments Which only a sport can give you on the field And I felt that passion in me was very much alive I had never ever looked at the watch When I was practicing it was all about how satisfied I was And if I wasn't satisfied Practice sessions went on and on To the extent where Achreka sir literally had to drag me out of the net Say that we can barely see each other But why are you still continuing to watch? You need to stop You come back tomorrow morning at 7 o'clock And so on and so forth The practice sessions went on and on I chased my dream And I strongly believe if you are passionate about something There are a couple of kids that I can see here Chase your dream You know there will be difficult times Never lose hope Passion is something which continues to breathe with us Till the end It never leaves us And that is the case with me And I It took us a while to win the World Cup But the best part was we never lost hope And the best day was Today A few years ago in 2011 of my life Let's give it up for today a few years ago In 2011 2011 That's it So on a writer note Just to make the evening a little light and humorous People say that when Sachin goes out to bat People switch on the televisions And now iPads or whatever device And switch off from life What has been your most humorous moment on the field That you still recall standing here many years after? There were many such moments But one moment I remember we were in Kochi And this is something the whole team had planned So as soon as our practice session was over We went back to the dressing room And we asked the support staff Including our head coach That time John Wright was our head coach We told John John we We need space in this dressing room We only want the players to be in this dressing room There is some serious matter That we want to discuss So John was wondering now What is this serious matter that the team wants to discuss? And I am not part of it The physios, the masseurs, trainers Everyone was taken out of the room And then we asked Sauru Ganguly was our captain at that time That Dada Tumne kya statement diya hai Team ke against You know Because there are couple of guys with newspapers And the front page headline was Dada has spoken rubbish the team basically So We were monitoring Dada's face While all this was going on There are couple of pranksters in the team So It was well planned Well orchestrated And all this drama continued And there are couple of guys Just Couldn't control their laughter And Later on Dada was like And I would say I would never say anything Team ke against And this and that And I am telling you Agar aise hua You come and catch me And we were like We are part of One team We are one family And how could you go And publicly criticise us Aaj Date hai Second of April Ye hua ta First of April So we had planned You know We'll get couple of printouts And then we'll corner Dada And Dada actually succumbed to that Dada didn't realise That it was first of April On that day But the whole team had planned And Dada was like I will sit in the dressing room In the dressing room If I have said something In reality he had not said Anything at all This was planned By the rest of the team mates Wow You guys would have kept A poker face All through the game That was being played out Did he come back to you After that Saying something Yaar Why did you guys Do this to me So Sachin You've always said I don't want the world To remember me As the best cricketer I want the world To remember me As the best human being People have called you God Master blaster You've been at the pinnacle Of glory But one thing People have always said That you are humble You're grounded How do you keep Your humility And your sense of grounding Together When there's so much That's exalting you To such heights And And If I could say Feeding your ego How does one stay grounded What's been your Trick on that I mean Whatever I performed There were good days And bad days The mantra at home Was From my childhood The mantra At home was Let the whole world Talk about the last match We think about the next match There were no big celebrations As such There were no big parties If I did well Then a box of sweets Was offered to God And we just thank God For this day This moment And that's about it I mean I touched my parents feet And moved on There was no time to think about How well did I bat Or this, that Nothing My brother would immediately Engage me in the next game And my focus was Not to just Do well at school level My focus was To play for India So I would Constantly ask you What next Forget about what has happened What is next Now which tournament If I do well there Then where do I go Because I wanted to play for India I did not have patience So in that process I was so engrossed And I think The person that I am today Is a reflection of My upbringing My family The credit goes to them Because You know my My father was there My mother was there And I I could see the difficult times The challenges that They were facing Though at times I was you know Too small to understand those But as I grew up And become A parent And that time You understand Even more the sacrifices That they have made And just because You know I have done well In my profession Doesn't give me the right To behave the way I want I still have to go back home And show my face to My mother My family My wife is there Everyone is there And If I am Loud and arrogant That will be Totally unacceptable at home So If I am Not so loud Humble Polite Doesn't make me Weak Or any lesser Than anyone You know If you get loud And your body language Doesn't make you bigger Than anyone else So Sometimes They say Less is more So that is really Really important I learned Couple of things When you don't have Anything in life It is important to know How to manage And when you have Everything in life It is important To know how to behave As long as you maintain This balance Life goes on That's so beautiful Ladies and gentlemen Let's give a big round of applause In this world Which is so pretentious I think I think Three कुछ समझ की 1981 की एक दूजे के लिए तामिल भासी नायक और उत्तर भार्द्य नायक के मिलने में भाषा के साथ प्रदेश बाद रोड़ा बन जाता है बोवी की नायक नायका या मेंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलने में अमीडी गड़ी बाधा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इंतेहान से कुजरना पड़ता है मध्यधारा में निर्माताओं को मनना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलने से रोपने वाला तत्वर जितना ताकतवर दिखाया जाएगा फिल्म की सफल्टा के मौकी भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 साल पहले 20 ऑक्टोबर 1995 को रिलीस हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस पॉर्मियों को हरीश पर पटक दिया यह एक ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायका के मिलने को उच्च नीच अमिरगरी भी प्रदेश बाद जाती या धर्म रोकत ते नजर नहीं आती है उसम को मिलने से रोकने वाला तत्व परंपरा वदी पिता दिखाता तो एम अगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिम्रन जी ले अपनी जिंदेगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व हला थे स्थीतिया है प् में हलात अपने चरम पर पहुचती है हाला कि इस क्लाइमेक से निदेशा कादिते चुपरा के पता या श्चुपरा नखुश थे जिस तरह से इंग्लेंड एमरिका समेच विदेश में वैसे भारतिया ने दिलवाली दुलनिया ले जाएंगे को सिराखो पर बैठा लिया है हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभुतपुर्बो है ये अरॉप की खुपसूर्ती और पंजाब की खेतों में लहराती हरियाली से लवरेज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स आफिस पर इतिहास रच दिया मुंबाई के मराठा मंदिर में ये लगभग 22 सालों तक लगातार दिखाए जाती है इसमें हिंदी फिल्मों का चहरा मोहरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंग्लेंड और केनेडा में वसे पंजावियों का ध्यान में रख कर फिल्में और उनके गाने बनाने का चलन चल परा फिल्मों में सरसों के खेत लहराने लगे और गानों में पंजावी शब्त कुरी और मुंडे ऐसे आम हुआ की सत्या जैसे पल में मराठी पडिवार से अपने यहां होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मिलती है वो कुरी इस फिल्म की कहानी जितनी दिल्चस्त है उसे जादा रोचक उसकी शूटिंग से जुरी किस्से है इस खास मौके पर आये जानते हैं फिल्म से जुरी दस खास बाते के बारे में नमबर वन के लिए पहली पसंद नहीं थे शारुक फिल्म दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे कि सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारुक खन पहली पसंद नहीं थे डाइरेक्टर आदिते चुप्राइस फिल्म में टॉम क्रूस को बतोर लीड कास्ट करना चाहते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम था The Brave Heart Will Take The Bright रखा गया था लेकिन आदितिया के पिता याज चुप्रा के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था क्योंकि फिल्म रोमांटिक थी और भारतीय दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाहते थे कि चौम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफि समझाने के बाद आदितिया पिता के बाद मान गए लेकिन जब रोल शारुक को आफर किया गया तो उन्हों ने भी इतनी आसानी से शिकार नहीं किया उसके लिए आदितया चुप्रा को शारुक के साथ चार बार मीटिंग करनी बड़ी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्या के अगली पसंद सैफ अली खान थे लेकिन शायद किस वाच इसी कहते हैं इस फिर्म के जरीए ही शारुक खान को किंग आफ रुमैस का कितब मिलना था नमबर 2 फिर्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिर्म का नाम पहले दब्रेव आट विल टेक दवराइट रखा गया था लेकिन अपने जवाने की मशूर अदाकार किरन खेर को यह नाम यह से ही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्या चुपरा से इसे बदले की ब कि आप मांग दिया उसके बाद फिर्म का टाइटल के दिल्वले दुवराइड ले जाएंगे किरन खेरत के सजिशन अपया गया था इस बात के जिकर याश्राच फिर्म सतरह पब्लीश की गई बूकृ आदित्या चुपृओ रिलीस दिल्वाले दुन अफिक हमाने शुद कर आया था जब मैंने उनसे कहा आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइटल फाइनल हो गया वैसे टाइटल काफी लंबा था लेकिन दर्शुकों को ये फिर्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसकी from dvlj कहना भी शुरू कर दिया खासक। इस बक्त कि यूवाओ में दिल्वालE दुलनिया ले जाएंगे कि जगाइड दी इई यशे कहने नेका ही चलंधा हूbased θ़ा今 but three hollywood section Früh is play पर फिल्माया गया मश्यूर प्लॉट सीन एक हॉल्यूड फिल्म से प्रेडिट था साल 1993 में रुलीज क्लींग इट भूत की एमेरिकन फिल्म इन दा लाइन आफ फायर के एक सीन से पलट सीन इंस्पायर था फिल्म के निर्माता निर्देशक आदिते चुपरा ने जब एक फिल्म देखी तो इस्टबूत का उन्हें वो सीन याद रह गया जिसमें एक एक्टर की गर्फ्रेंट जा रही होती है और वो उसे टर्ण होने के लिए कहते हैं बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन के इंस्पायर होकर राज सिम्रन पर पलट सीन क्रियेट किया अग देए बताया जाता है कि DDLJ की स्क्रीप लिगने में आदित्या चुपरा को केबल एक महिनर क्या सुमय लगा था उसकी साथ ही भारतिय सीने इधियास की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रड्यूस किया था तक्नीकी तोर पर तब से उसे बिहाइंड थ सीन के नाम पर जानते हैं आदित्या चुपरा की छोटे भाई उद्या चुपरा फिल्म में उनके एसिस्टेंट थे जिन्होंने मेकिंग रेकॉर्ड करने की जिम्मेदारी मली थी नमबर फोर शारुख खान के किरदार की किंव कि कहानी आदितिय चुपरा ने दिल वाले दुलनिय ले जाएंगे में शारुख खाल का नाम राज रखा है वो दरसल अनुपम्खिर के संग अंकिल के नाम है जो की बकाई पड़ाई में कुछ खास अच्छे नहीं थे वही पहली फिल्म थी जिसमें मंदीरावेदी ने बड़े परदे पर अपने एक्टिंग केरियर के शुडवाद की फिल्म में पहनी शारूप खान की खास पेमस ले अर्मान को ये फिल्म भी मिलतेमिलते रहे गई बिगॉस स्पे मीध अक्टरय अर्मान कोली को वाली Georgia सबसे दुर्वागिश आले अभनेता माना जाता है उन्होंने जितने ही फिल्म की नहीं है उसे कई जुक राए है या मिलते मिलते रहे गई जिसे की दीवाना में शारू पहले आर्मान कोली से बात की गई थी देकिन आउडिशन वाले दिन परमीत सेटी बुटस जीन और वेस्ट को पहन कर आए और स्क्रीन टेस्ट में पास हो गए उसके बाद आर्मान की जगे परमीत को फिर्म में कास्ट कर लिया गया महेंगी लगार के रखना गाने में काजल के दिये मनीश मल उत्रा ने हड़े रंग का सूट डिजाइन किया लेकिन आदित्या चुप्रा ने कहा कि बंजावी परिवारों में लर्किया लाल मरूनिया गुलावी कप्रे बैंती है उसके बाद उन्होंने सूट का रंग बदलना पड़ा इस फर्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो यह जाना सरम गुर्वाव में सूटिंग किया गया था शारुखान का जो स्टारर फर्म दिलबले दुलहनिया ले जाएंगे की कहानी और साथी जाने फर्म से जुरी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुनिय पीरा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ प्रेम कहानियों का त्रीकोन खाका बन गया था जिसमें तीन चीज़े हो दी थी प्रेमी प्रेमी का और उनके मिलने की राम में रौड़ा अटकाने वाला तत्व आज की वालियूद के प्रेम कहानियों में भी इस फॉर्मुल 1944 के रदन सूपर हिट थी जिसका नायक गुविंद बेश्व समाज का था तो नायका गौड़ी राजपुद समाज की 1981 की एक दूजे के लिए तामिल भासी नायक और उत्तरभारतिय नायके के मिलने में भाशा के साथ प्रदेश बाद रोड़ा बन जाता है बॉवी की नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलने में अमीडी गड़ीवी बाधा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इम्तिहान से कुझाना परता है मध्याधारा में निन्वाताओं को मनना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलने से रोपने वाला तत्वर जितना ताकतवर दिखाया जाएगा फिल्म की सफलता के मौकी भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 साल पहले 20 ओक्टोबर 1995 को रिलीस हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फॉर्मिले को हरीश पर पटक दिया ये एक ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायका के मिलने को उच्च नीच अमिरगरी भी प्रदेश बाद जाती या धर्म रोकत ते नजर नहीं आती है उसमें नायका सिमरन का पिता बल्देव सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पिता धरंबिर मलोत्रा खुले विचारों का नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व परंपरावादी पिता दिखाता तो एम अगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिम्रन जी ले अपनी जिन्देगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोपने वाला तत्वा हलात है स्थीतिया है प्लाट्राम पर दो और ने नायका गती पकरते हुई ट्रेन के दर्वाजे पर ख़रा नायक और सिनेमा हाल में दम साधे वैठे दर्शक इस तरह से फुल में हलात अपने चरम पर पौशती है हाला कि इस क्लाइमेक से निदेश अकादित्य चुपरा के पता यश चुपरा नखुश थे जिस तरह से इंग्लेंड एमरिका समेच विदेश में वैसे भारतिया ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराखों पर बैठा लिया है हिंदी सिनेमा की दुनिया में अबुत पुर्बो है ये अरॉप की खुपसूर्ती और पंजाब की खेतों में लहराती हरियाली से लवरेज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स आफिस पर इतिहास रज दिया मुंबाई के मराठा मंदिर में ये लगभग 22 सालों तक लगातार दिखाए जाती है इसमें हिंदी फिल्मों का चहरा मोहरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंग्लेंड और केनेडा में वसे पंजावियों का ध्यान में रख कर फिल्में और उनके गाने बनाने का चलन चल परा फिल्मों में सरसों के खेत लहराने लगे और गानों में पंजावी शब्त कुरी और मुंडे ऐसे आम हुआ की सत्या जैसे पल में मराठी पडिवार से अपने यहां होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मिलती है वो कुरी इस फिल्म की कहानी जितनी दिल्चस्त है उसे जादा रोचक उसकी शूटिंग से जुरी किस्से है इस मौके पर आए जानते हैं फिर्म से जुरी दस खास बाते के बारे में नंबर वन फिर्म के लिए पहली में शादूरूक में डाइरेक्टर आदिते चुप्राइस फिल्म में टॉम क्रूस को बतोर लीड कास्ट करना चाहते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम था दा ब्रेव हर्ट दिल रखा गया था लेकिन आदितिया के पिता याश चुप्रा के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था क्योंकि फिल्म रोमांटिक थी और भारतिय दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाहते थे कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफि समझाने के बाद अदितिया पिता के बाद मान गए लेकिन जब रोल शारुक को अफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी से शिकार नहीं किया उसके लिए आदित्या चुप्रा को शारुक के साथ चार बार मीटिंग करनी परी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदी शार अब खान को किंग आफ रोमेंस का कितब मिलना था नमबर टू फॉर्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फॉर्म का नाम पहले दब्रेवार्ट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जबाने की मश्रूर अदाकार किरन खेर को ये नाम ये इससे ही नह गया था इस बात कर जिकर याश्राज फॉर्म स्थरा पब्लीश की गई बूक अदित्या चुप्रा रिलीज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में अदित्या चुप्रा ने खुद किया है उन्होंने लिखा है किरन जी को ये आइडिया 1974 में आये फॉर्म चार मचर शोर क गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब में ने उनसे कहा आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइडल फाइनल हो गया वैसे टाइडल काफी लंबा था लेकिन दर्शुकों को ये परम इतनी पसंद आ फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुक खान पर फिल्माया गया मशूर प्लॉट सीन एक हॉलिवड फिल्म से प्रेडित था साल 1993 में रुलीज क्लिंग इर्ट बूत की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन आप फायर के एक सीन से पलट सीन इंस्पायर था फिल्म के निर्माता निर्देशक आदिते चुपरा ने जब एक फिल्म देखी तो इस टुबूत का उन्हें वो सीन याद रह गया जिसमें एक एक्टर की गर्फ्रेंट जा रही होती है और वो उसे टर्ण होने के लिए कहते है बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन के इंस्पायर होकर राज सिम्रन पर पलट सीन क्रियेट किया अग देया बताया जाता है कि DDLJ की स्क्रीप लिगने में आदित्य चुपरा को केबल एक महिनर का सुमय लगा था उसके साथ ही भारतिय सीने इधियास की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रड्यूस किया था तक्नीकी तोर पर तब से उसे बिहाइंड थ सीन के नाम पर जानते है आदित्य चुपरा की छोटे भाई उद्य चुपरा फिल्म में उनके एसिस्टेंट थे जिन्होंने मेकिंग रेकॉर्ड करने की जिम्मेदारी मली थी नमबबर 12शारुख अनकी किर्दार कीन की कहानी आदितिय चुपराने दिलवाले दुलाणय। ले जाएंगे में शालूख खान करका मा में राज रखा है जो कि बोल्यों में सबसे बरे सौमन किसे प्रेयरिद था एक मैं अनुपम खेर शारुकार को अपने दाधा परदादा की पढ़ाय की नाकामियाभी किस्षे सुनाते है औहुंध अनुपम खेर कुछ बकाई पढ़ाई में कुछ खास अच्छे नहीं थे वहीं पहली फिल्म थी जिसमें मंदीरावेदी ने बड़े परदे पर अपने एक्टिंग केरियर के शुडवाद की फिल्म में पहनी शारुप खान की खास पेमस लेदर जैके टुदै चोपरा ने कैलिफोर्निया की बेग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को वालिउट का सबसे दुर्वागेशाली अभिनेता माना जाता है उन्होंने जितनी फिर्म की नहीं है उसे कई ज्यादा ठुकराए है या मिलते मिलते रह गई जिसे की फिर्म दिवाना में शारुप खान का रोल उनको मिल रहा था लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह कम दिलवाले दुलानिया ले जाएंगे में काजोल के किरदार सिम्रान के मंगेतर कुलजीत के रोल के दिए भी पहले आर्मान कोली से बात की गई थी देकिन आउडिशन वाले दिन परमीत सेटी बुटस जीन और वेस्ट को पहन कर आए और स्क्रीन टेस्ट में पास हो गए उसके बाद आर्मान की जगे परमीत को फिर्म में कास्ट कर लिया गया मेंगी लगार के रखना गाने में काजल के दिये मनीश मलोस्रा ने हड़े रंग का सूट डिजाइन किया लेकिन आदित्या चुप्रा ने कहा कि बंजावी परिव में शूटिंग किया गया था नमस्ते खिर्म पर्लोश चल्व चल्ला ना दो तिछे मौमे ची बाग रहे है जाङ ही तो तोड़ा जंडर ने यहा आज एल्मा या जाए जाएए जाए वार इसा है एदर इसाराइट इसार इसार जिसार जाएए तर्भक धायां नहीं खालम। शोचिक की पालम। भीतों को दूकिती। बदेतों ना में हीू फू हम र któष्प़ी टैंडेरे और पना ऐख criter trajectory जो दुन खाओ। आनलाइड betी म Ländern सियआ धिम बदेने जानलाइड try अट है अじゃあ आ और बाद्ट्श का है खरी शबीज़ा है गोगे तॉर्ट मितल है सलकति है याप् सदस्तिया करें पूट Lा आ आ ढरे उछम रे levarा आप सब्सक्राइए शकरोड है चिप्स आफल करो, चिप्स आफल करो नहीं चिप्स? नहीं आपको एक्षाइ को एक्षाइ इसको बरावर में जोली में एक्षिट इसको नहीं आप आला या भाई इसाल यार आपको बेघ्चाइ आपको प्तुट प्रॉप्स झापको एक्षाइ आपको बरावर गपको बरावर आपको चिप्स आपको जब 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 एू जग चारी टारी है कि आव कैंट आफ कि तका शड़ उनया पिक आपियो चिल मैं को कुण्डे मान शूड़ यंडा का लाटी है दूब एसे जल्डी आगे का करवा है यह नहीं नध तरी को इते बुड़ रहाँ ना तर थे बाहन परने ओपर शूड़ दर थेखे अपर चुड़ इदर रखेर चीपस कना दर रहाँ इजके जर्काफ जरी बन्यर infा़ जो इप रिरी ऐसा, हम जड़ जड़ जहाई हाई सब टाम जा सब बढ으면 काज जटख मै से लगयो के से लगश आप में रसे हो भग बाइ माम अंदर है यहीं लगा है अगें ट्राइवर वाली दाने मधब उच्वा कुछ आप लेगा है आप आपयाये को आप लाइसे करते अचिक आपको आपने आपकें आपकें यह महां है अधरी के ढ़ने हो ब सिर्खी हाट कि अपर में सुप्रण से सकतर भी ते नहीं होते हैं कि अभूती से सांप्र 2 अधर यू ए्धर कि अभी अधर, जोग ऑजियो से वे ले खिता है कि अभी भी ढगे भी दोंग खोंग भी बहुत आपका फोटो मार रेका है अजय बाई गए। विजी विए करना हिवे हैं किया झाल करते हैं सी ocs अमेशी के खा कह एग मसदेभे से इतर्फुल करना है कि इंकाला है कि यह देगे अच्छा के अधिरम करना है मैं आले हैब बेट आख कर सो है आइज से ने बसे आख करना है इस पाग को सबसे Benk बड़ा चात बुक्त भे सही लुटाई ये जएके पिए ड्रवाइब न एता जिखन लेंञिर ओपि bon बंङुब बंङुब में बंवे ली टीट बंजाया है प्यायो क्या जैं। ≈एगर जायो । क्यां लादी है ? क्या जागर? क्या जो ? क्यां जूआ कि यहां पर अपन अटिटूर कर देखा जो तो पहले दीन तर्म है जिस के अपर करा किया कि आपने को अपरेट कर रहे हैं कर दो तीन बार बजगा है तो तीन बार बजगा है जाने शारुक खान का जो स्टारर फिल्म दिलबले दुलहनियां ले जाएंगे की कहानी और साथी जाने फिल्म से जुरी पाच रोचक बाते की डुनिया में स्टारुआती दुनिया में हर दौर में प्रेम कहानियों पर फिल्में में बनती रभी talks में देवदास के साहर दार श्रकों को एक पीरी की असफल प्रे में एक प्रेमी और और उनके मिलने की राम में रोड़ा अटकाने वाला त्वर्यवतैपन वालियूद के प्रेम कहानियों में भी इस फॉर्मुले का इस्तमाल होता है कभी ये तत्वा खल नायों की रूप में होता है कभी जाती प्रदेश उच्छ नीच गरीब अमीर के रूप में 1944 के रदन सूपर हिट थी जिसका नायक गुविंद बेश्व समाज का था तो नायका गौडी राजपुत समाज की 1981 की एक दूजे के लिए तामिल भासी नायक और उत्तरभार्द्य नायक के मिलने में भाशा के साथ प्रदेश बाद रोड़ा बन जाता है बॉवी की नायक नायका या मेंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलने में अमीडी गड़ी भी बाधा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इंतहान से गुजरना पड़ता है मध्यधारा में निन्वाताओं को मनना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलने से रोपने वाला तत्वर जितना ताकतवर दिखाया जाएगा फिल्म की सफल्टा के मौकी भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 साल पहले 20 ओक्टोबर 1995 को रिलीस हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फॉर्मिले को हरीश पर पटक दिया ये एक ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायका के मिलने को उच्चनीच अमिरगरी भी प्रदेश बाद जाती या धर्म रोकत ते नजर नहीं आती है उसमें नायका सिमरन का पिता बल्देव सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पिता धरंबिर मलोत्रा खुले विचारों का नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व परंपरावादी पिता दिखाता तो एम अगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिम्रन जी ले अपनी जिन्देगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोपने वाला तत्वा हलात है स्थीतिया है प्लाट्राम पर दो और ने नायका गती पकरते हुई ट्रेन के दर्वाजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हाल में दम साधे वैठे दर्शक इस तरह से फुल में हलात अपने चरम पर पौशती है हाला कि इस क्लाइमेक से निदेश अकादित्य चुपरा के पता यश चुपरा नखुश थे जिस तरह से इंग्लेंड एमरिका समेच विदेश में वैसे भारतिया ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराखों पर बैठा लिया है हिंदी सिनेमा की दुनिया में अबुत पुर्बो है ये अरॉप की खुपसूर्ती और पंजाब की खेतों में लहराती हरियाली से लवरेज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स आफिस पर इतिहास रज दिया मुंबाई के मराठा मंदिर में ये लगभग 22 सालों तक लगातार दिखाए जाती है इसमें हिंदी फिल्मों का चहरा मोहरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंग्लेंड और केनेडा में वसे पंजावियों का ध्यान में रख कर फिल्में और उनके गाने बनाने का चलन चल परा फिल्मों में सरसों के खेत लहराने लगे और गानों में पंजावी शब्त कुरी और मुंडे ऐसे आम हुआ की सत्या जैसे पल में मराठी पडिवार से अपने यहां होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मिलती है वो कुरी इस फिल्म की कहानी जितनी दिल्चस्त है उसे जादा रोचक उसकी शूटिंग से जुरी किस्से है इस फास मौके पर आए जानते हैं फिल्म से जुरी दस खास बातें के बाघे में नमबर वन के लिए पहली पसंद नहीं थे शारुक फिल्म दिल वाले दूलनिया ले जाएगी कि सबसे बदे और लीड रोल के लिए शारुक खण पहली पसंद नहीं थे डाइरेक्टर आदिते चुप्राइस फिल्म में टॉम क्रूस को बतोर लीड कास्ट करना चाहते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम था The Brave Heart Will Take The Bright रखा गया था लेकिन आदितिया के पिता याज चुप्रा के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था क्योंकि फिल्म रोमांटिक थी और भारतिया दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाहते थे कि चौम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफि समझाने के बाद आदितिया पिता के बाद मान गए लेकिन जब रोल शारुक को उफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी से शिकार नहीं किया उसके लिए आदित्या चुप्रा को शारुक के साथ चार बार मीटिंग करनी परी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्या के अगली पसंद सैफ अली खान थे लेकिन शायद किसवाच इसी कहते हैं इस फिर्म के जरीए ही शारुक खान को किंग आफ रुमेंस का कितब मिलना था नमबर टू फिर्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिर्म का नाम पहले दब्रेवाट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जवाने के मशूर आदाकार किरन खेर को ये नाम ये इससे ही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्या चुपरा से इसे बदले की बात कही तो उन्होंने सुझाब मांग दिया उसके बात फिर्म का टाइटल दिलवले दुलहनिया ले जाएंगे किरन खेर के साजिशन पर किया गया था इस बात का जिकर याश राज फिर्म स्थरा पबलीश की गई बूक आदित्या चुपरा रिलीज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में आदित्या चुपरा ने खुद किया है उन्होंने लिखा है किरन जी को ये आइडिया 1974 में आये फिर्म चार मचर शोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब मैंने उनसे कहा आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइटल फाइनल हो गया जाएंगे कि जगा डी-डी-एलजे कहने काही चलन था नमबर थी फोल्योड की फ्ल्म से प्रेडित था प्लॉट सीन फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुक SHan पर फिलमाया गया मशूर प्लोट सीन एक Hollywood फिल्म से प्रेडित था साल 1993 में रुलीज क्लीं इर्ट बूत की American फिल्म In the Line of Fire के एक सीन से पलट सीन इंस्पायर था फिल्म के निर्माता निर्देशक आदिते चुपरा ने जब ये फिल्म देखी तो इस्ट बूत का उन्हें वो सीन ही याद रह गया जिसमें एक एक्टर की गर्फ्रेंट जा रही होती है और वो उसे टर्न होने के लिए कहते है बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन के इंस्पायर होकर राज सिम्रन पर पलट सीन क्रियेट की आग देए बताया जाता है कि DDLJ की स्क्रीप लिगने में आदित्या चुपरा को केबल एक महिनर का सुमय लगा था उसके साथ ही भारतियसी ने इतियास की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रड्यूस किया था तकनीकी तोर पर तब से उसे बिहाइंड थ सीन के नाम पर जानते है आदित्या चुपरा की छोटे भाई उद्या चुपरा फिल्म में उनकी एसिस्टेंट थे जिनोंने मेकिंग रेकॉर्ड करने की जिम्मेदारी मली थी नमबर पोर शारुक खान के किरदार की नाम की कहानी आदित्या चुपरा ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुक खान के किरदार का नाम राज रखा है जो की बॉल्योड में सबसे बड़े सौमन राज कपूर की से प्रेडित था फिल्म में उनका पूरा नाम राजनत था जो की 1973 की फिल्म बोवी में रिशी कपूर के नाम से प्रेडित था फिल्म की एक सीन में अनुपम खेर शारुक खान को अपने दादा पर दादा की पढ़ाय के नाकामियाभी के किस्से सुनाते है वह दरसल अनुपम खेर के संग अंकिल के नाम है जो की बकाई पढ़ाय में कुछ खास अच्छे नहीं थे वही हो पहली फिल्म थी जिसमें मंदीरा वेदी ने बड़े परदे पर अपने एक्टिंग केरियर के शुडवात की थी फिल्म में पहनी शारुप खान की खास फेमस लेदर जैके टुदे जोपरा ने कैलिफोर्निया की बेक साफल्स में हाल रेविट्सन के शोरूम से चार सो डॉलर में खरीदी की नंबर पाइक आर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रहे गई बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को वालिट का सबसे दुर्वागेशाली अभिनेता माना जाता है उन्होंने जितने फिर्म की नहीं है उसे कई ज्यादा ठुकड़ाए है य चीव में काजोल के टिदार सिंञ्रान के मंगेतर कुलजीत के रोल के दिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई देकिन देकिन आउडिशन वाले दिन परमीत सेठी बुटस जीन्स और वेस्ट को पहन कर आए और स्क्रीन टेस्ट में पास हो गए उसके बाद आर्मन की जगे परमीत को फिर्म में कास्ट कर लिया गया महेंगी लगार के रखना गाने में काजल के दिये मनीश मलोत्रा ने हड़े रंग का सूट डिजाइन किया लेकिन आधित्य चुपका ने कहा कि बंजावी परिवारों में लड़किया लाल मडून या गुलावी कपरे पहनती है उसके बाद उन्होंने सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिर्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सरम गुर्वाव में सूटिंग किया गया था जाने शारुक खान का जूल स्टारर फिर्म दिलबले दुलहनिया ले जाएंगे की कहानी और साथी जाने फिल्म से जुरी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुनिया में हर दोर में प्रेम कहानियों पर फिल्में बनती रही है 1930 के दर्शक में देवदास के साथ दर्शकों को एक पीडी की आसफल प्रेमियों की पीरा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ ही प्रेम कहानियों का त्रीकों खाका बन गया था जिसमें तीन चीज़े हो दी थी प्रेमी प्रेमी का और उनके मिलने की राम में रौरा अटकाने वाला तत्व आज की वॉल्यूट के प्रेम कहानियों में भी इस पॉर्मुले का इस्तमाल होता है कभी ये तत्वा खलनायों के रूप में होता है कभी जाती, प्रदेश, उच्छ, नीच, गरीब अमीर के रूप में 1944 के रदन सूपर हिट थी जिसका नायक गुविंद बेश्व समाज का था तो नायका गौरी राजपुद समाज की 1981 की एक दूजे के लिए तामिल भासी नायक और उत्तरभार्दिय नायके के मिलने में भाशा के साथ प्रदेश बाद रोड़ा बन जाता है बावी की नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलने में अमीडी गरी भी बाधा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इंतहान से गुजरना परता है मध्याधारा में निन्माताओं का मनना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलने से रोपने वाला तत्वर जितना ताकतवर दिखाया जाएगा फिल्म की सफलता के मौकी भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 साल पहले 20 ओक्टोबर 1995 को रिलीस हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएगे ने इस फॉर्मिले को हरीश पर पटक दिया ये एक ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायका के मिलने को उच्चनीच अमिरगरी भी प्रदेश बाद जाती या धर्म रोकत ते नजर नहीं आती है उसमें नायका सिमरन का पिता बल्देव सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पिता धरंबिर मलोत्रा खुले विचारों का नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व परंपरावदी पिता दिखाता तो एम अगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जासिमरन जी ले अपनी जिंदेगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोपने वाला तत्वा हलात है स्थीतिया है प्लाट्राम पर दो और ने नायका गती पकरते हुई ट्रेन के दर्वाजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हाल में दम साधे बैठे दर्शक इस तरह से फुल में हलात अपने चरम पर पहुचती है हाला कि इस क्लाइमेक से निदेशक आदित्य चुप्रा के पता यश चुप्रा नखुष थे जिस तरह से इंग्लेंड एमरीका समेच विदेश में वैसे भारतिया ने दिलवाली दुलनिया ले जाएंगे तो सिराखों पर बैठा लिया है हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभुतपुर्बो है यह रॉप की खुपसूर्ती और पंजाब की खेतों में लहराती हरियाली से लवरेज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स आफिस पर इतिहास रज दिया मुंबाई के मराठा मंदिर में ये लगभग 22 सालों तक लगातार दिखाए जाती है इसमें हिंदी फिल्मों का चहरा मोहरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका इंगलेंड और केनेडा में वसे पंजाबियों का ध्यान में रख कर फिल्में और उनके गाने बनाने का है चलन चल परा फिल्मों में सरथों कि खेत लहराने लगी और और गानों में पंजावी शब कुडियों ऐसे आम हुआ की सत्या जैसे फर्म में मराथि पडिवार से अपने यहां होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मिलती है वो कुरी इस फर्म की कहानी जितनी दिल्चस्त है उससे जादा रोचक उसकी शूटिंग से जुरी किस्से है इस खास मौके पर आये जानते हैं फिर्म से जुरी दस खास बाते के बारे में नमबर वन फिर्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शारुक फिर्म दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगे कि सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारुक खान पहली पसंद नहीं थे डाइरेक्टर आदिते चुप्राइस फिल्म में टॉम क्रूस को बतोर लीड कास्ट करना चाते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम था The Brave Heart Will Take The Bright रखा गया था लेकिन आदितिया के पिता या शुप्रा के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था क्योंकि फिल्म रोमांटिक थी और भारतिय दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाते थे कि चॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफि समझाने के बाद आदितिया पिता के बाद मान गए लेकिन जाब ही रोल शारुक को अफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी से शिकार नहीं किया उसके लिए आदित्या चुप्रा को शारुक के साथ चार वार मीटिंग करनी परी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्या के अगली पसंद सैफ अली खान थे लेकिन शायद किस बाद इसी कहते हैं इस फिर्म के जरीए ही शारुक खान को किंग आफ रोमेस का कितब मिलना था नमबर टू फिर्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिर्म का नाम पहले दब्रेवाट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जवाने की मशूर आदाकार किरन खेर को ये नाम ये इससे ही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्या चुपरा से इसे बदले की बात कही तो उन्होंने सुझाब मांग दिया उसके बाद फिर्म का टाइटल दिलवले दुलहनिया ले जाएंगे किरन खेर के साजिशन पर किया गया था इस बात कर जिकर याश राज फिर्म्स तरह पब्लीश की गई बूक आदित्या चुप्रा रिलीज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में आदित्या चुप्रा ने खुद किया है उन्होंने लिखा है किरन जी को ये आइडिया 1974 में आये फिर्म चार मचर शोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब मैंने उनसे कहा आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइटल फाइनल हो गया जाएंगे कि जगह DDLJ कहने का ही चलन था नमबर 3 हॉलिवट की फिल्म से प्रेडित था प्लॉटसीन फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुक खान पर फ्ल्माया गया मशूर प्लॉटसीन एक हॉलिवट फिल्म से प्रेडित था साल 1993 में रिलीज क्लिंग इ एक सीन से पलट सीन इंस्पायर था फिल्म के निर्मातान निर्देशक आदिते चुपरा ने जब फिल्म देखी तो इस्टबूत का उन्हें वो सीन याद रहे गया जिसमें एक एक्टर की गल्फ्रेंट जा रही होती है और वो उसे टर्ण होने के लिए कहते हैं बाद में डी DLJ की स्क्रीप लिगने में आदित्या चुपरा को केबल एक माहिनर का सुमय लगा था उसके साथ ही भारतियसी ने इधियास की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रड्यूस किया था तकनीकी तोर पर तब से उसे बिहाइंड द सीन के नाम पर जानते है आदितिया चुपरा की चोटे भाई उदै चुपरा फिल्म में उनके एसिस्टेंट थे जिन्होंने मेकिंग रेकॉर्ड करने की जिम्मेदारी मली थी नमबर पोर शारुक खान के किरदार की नाम की कहानी आदितिया चुपरा ने दिलवाले दुलनिय ले जाएंगे में शारुक खान के किरदार का नाम राज रखा है जो की बॉलिओन में सबसे बड़े सौमन राज कपूर की से प्रेडित था फिल्म में उनका पूरा नाम राजनत था जो की 1973 की फिल्म बोबी में रिशी कपुर के नाम से प्रेडित था फिल्म की एक सीन में अनुपम खेर शारुखान को अपने दादा पर दादा की पढ़ाई के नाकामियाभी के किस्ते सुनाते है वो दरसल अनुपम खेर के संग अंकिल के नाम है जो की बकाई पढ़ाई में कुछ खास अच्छे नहीं थे वही हो पहली फिल्म थी जिसमें मंदीरा वेदी ने बड़े परदे पर अपने एक्टिंग केरियर के शुडवाद की थी फिल्म में पहनी शारुप खान की खास फेमस लेदर जैके टुदै चोपरा ने कैलिफोर्निया की बेकसाफल्ट में हाल रेविट्सन के शोरूम से 400 डॉलर में खरीदी थी नमबर पाइक आर्मान को ये फिल्म भी मलते मलते रहे गई बिग बॉस फेम एक्टर अर्मान कोली को बॉलिट का सबसे दुर्वागे शाली अभनेता माना जाता है उन्होंने जितनी फिल्म की नहीं है उसे कई ज़्यादा ठुक रहे है या मिलते मिलते रहे गई जिसे की फिल्म दिवाना में शारुक खान का रोल उनकों मिल रहा था लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजोल के किरदार सिम्रान के मंगेतर कुलजीत के रोल के दिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी देकिन आउडिशन वाले दिन परमीत सेटी बुटस जीन साथ वेस्ट को पहन कर आए और स्क्रीन टेस्ट में पास हो गए उसके बाद अर्मान की जगे परमीत को फिर्म में कास्ट कर लिया गया महेंगी लगार के रखना गाने में काजल के दिए मनीश मलोस्रा ने हड़े रंग का सूट डिजाइन किया लेकिन आधित्य चुपका ने कहा कि बंजावी परिवारों में लर्किया लाल मडून या गुलावी कपरे बहनती है उसके बाद उन्होंने सूट का रंग बदलना पड़ा इस फिर्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो ये जाना सरम गुर्वाव में सूटिंग किया गया था किया सर्थ फाइनल है, 120-plus on the board, how do you see, who's going to win according to me? According to me, even the other team is as strong, Kanunu ने शाम को 130 बनाया है, Khudi, so they have good batsmen, Shiv has been performing, he's been man of the series almost last all four seasons, so he's been a good striker of the batsmen, I mean Rakshit, Rakshit Pant, Samant, Mehra, they've also got a very good team, so this game can go anywhere, if the wicket is out of 2-3, then it will probably get worse, but otherwise it's a cuttee ki tucker. Amdawa's game? Anybody is game, it is… I feel Gujarat won, now Amdawa's game, Gujarat is rocking. Like I said, they have enough power to overall the score, and whatever happens, you know what game is going on in 3-4 years, the viewership is great, people are watching it, loving it. Yeah, I'm very happy about it, I'm very grateful to them, because honestly, we all do so much effort to get 80 players on the ground, for those 80 players, we have been working with 120 players for months, that we are coming, we are not coming, we have cancelled, we have a shoot, Manav Gohel, the team owner of Delhi, that he couldn't come in one day, he couldn't come in one day, but Manav himself has not been able to come, luckily Shabeer Alu Aliya took out some time and came, Samir Kochar came, Saakir played a game, so it's very difficult to play the actors for 4 days to play, whatever it is, but I'm very happy and very glad that we play, and we play some good cricket, we don't play, we have seen ourselves here, hardball cricket, and really serious game they play. Sixers are so long, like professional players? Yes, I do not want to be a person who says, that 55 meter per boundary laga di, and 6 hamaare itani saare ho gay. I want to say, that 60-65 meter thi, and they have normal cricket, normal game, normal sixers, and they will play a run. Yes, Kallakar, next season, there are 4 teams, would you like to increase the teams, or would you say, pick more players from the CCL? Honestly, I'll come back to you, now you mentioned the CCL, I'm sorry CCL guys, but I'm not picking up players from CCL. No, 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 more players. CCL is picking up players from me? Yes. Say that way. So, yeah, no, the thing is, it's very difficult to get from the same industry, and I'm sorry, more teams, you know, level of cricket will go down. Level of cricket will go down, because, good players are already playing, they don't miss this tournament. So, if I will add two teams, and 25 people, they will not be of that caliber of players. So, a little bit of the team, a little bit of the game, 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 a little bit of the game. So, every actor is watching, but our industry public, the cricket is also watching, and the players, they don't like to watch it. Right. So, I try to be the actor, and enjoy the cricket, and it's a great game. It's an entertainment event for them. What is it? Another question, as big boss, has a lot of contestant, has some contestant, any big boss contestant, has a lot of contestant, and you want to watch next time? No, we are still alive. Now, Kashish Thakur was a split winner, the first match played, and then he had to shoot, and he had to get out. Ali Goni, unfortunately, we had a date shift, and at the time of Roza, Ali went to Hajj, and he told me, I'm sorry, I said, no worries, I'm unlucky. But, when you have, you know, people like Ali Goni, a lot of players, I mean, there are other reality show winners also, but, they want to play cricket, and, if I'm able to make them play cricket, at the way they, serious cricket, I'm very happy about it. I've, I told Ali, I'm very sad that, you didn't play, because, last year, he came, and last year, he didn't play, continue, so, I'm really sorry, but, I'll make sure, that he'll play, because, our team, boxy boys, he, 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 actors, he, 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 cricketers, cricket passion, seriously, they learn, they play, and, that's the reason, we enjoy ourselves, because, as a, real community, we are really enjoying ourselves, and, they should support us, because, we are CCL, but, we are ACV, that's what I know, thank you so much sir, thank you. media, media, you're watching me, these are music, look, how are you? how are you? I'm good, just like you guys, just like you guys, you can take out to, then, we are gonna take care of, you know, if you don't take care of, sit down, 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 है यह लिस्ताइब दिए है आग्रोग दिता है यह नहीं दाग है यह मैं दो इसका है के लिए जगल देंगा झिना oh yeah yesterday कि अब मुग हम गुए हञे लूसे को बाती के स्टने पिंटी थांट एक का इंटू कुं आरू बिखके यार शोलिट लेतरब और दोर्टाइब ना करेंज तक है अब हुआ है अब ही कि अ नॉचिएव प्रीटिटीव इन लेडिटिव इन गाया ह हुआ है बिखके प्रीटीयी अधिते इन लोगा टोड़ी है वीडियर्टीटिव प्रीटिव है I think that's the best thing you can do as children. So I think it's a great initiative. अभी क्रिक्ट का क्रेज वैसे ही चिल रहा है तो IPL के साथ-साथ में, ABC भी हो रहा है तो इसकुट. अमधाब दिल्ली और फ्लेंड वहा हार जे सखा़ जेटीश तो हमारी तो रहा है तो नहीं थे टीम पे हमारी दोनों शाक टैंक कंपनी का चापा लगा है तो वह अज़ा में तो बिन फ्लेया करेंगा है तो यही तो ऑन अगा रहा है जीमीसित आज आज स्प्रण इन पया जे मोडी ताइम चल रहा है तो मधदा से कुछ भी जूड़ा चल रहा है तो है मैं ज्याते हैं पूरे टो फिल्ड फिल्ड है यह मैं पाल ऐट देखेंगे मैं आप लोगों को अन्कारेज करने में प्रणा देने में च्छा लगता है यह प्लेवल बहुत अच्छा है भाई तो मैं बस दूर से टीक हुआ है। शार्क टैंक सीजन टू की में बाते हैं। इतना प्यार सीजन वन को मिला। उससे कई ज्यादा सीजन टू को। काफी लोग इसवार तो इतने लोग आए जिनोंने दिखाया आपने कई पे इन्वेस्ट किया वार्ड वार्ड याइट शार्क टैंक जो है एक बहुत दिल्चस मंच है और बहुत जरूरी मंच भी है क्योंकि अमारे देश में उमंगे तो सब की बहुत है। ओध भीड़ी एस प्रेश्चेशन लेकिन पीपल दोन नहीं हो भा को अच भाव जू को पता नहीं है कि भाई यह फंडिंग सीज क्या होती है बिजनस हो सब करते वारे घर में हमारे घर में की मारे डेश में आप गर घर में देखोगे तो कोई ना कोई बिसनस कर रहा है बड़े ऊच्छा रहा है कोई केक बेच रहा है लेकिन बिजनस बड़े तौर पे कैसे किया जाता है स्केल कैसे किया जाता है यह बाते अभी तक लोग समझते नहीं है तो आइधिंक शाक टैंक जैसा शो सही वक्त पे आया जो एकनम आसानी से सरल तरीके से लोगों को सिखाता है कि भाई हम business कैसे बनाते हैं fund कैसे करते है scale कैसे करते हैं तो एक तरह से मैं समझता हूँ बच्चों को इसमें बहुत रूची जागी है बड़े बुडों को भी बड़ी रूची जागी है तो शाम को एक घंटा बिताना ये शो देखकर ना कि उसमें आनंद लेना उसमें काफी मज़ेदार चीज़े भी होती है काफी entertainment भी है लेकि उससे सीखना की business कैसे किया जाता है ये बहुत बड़ी बात है और मुझे ये लगता है कि बड़े लोग सीख भी जाते लेकिन चोटे शहरों में अभी मुझे लगता है हमारे देश की जो मंगे है इसी इसी शो के जरिये उचल कर अगे बड़ेगी आप इस साल अपने देखा होगा कश्मीर के दो लोग आयते फंडिंग लेके गए कश्मीर इतने सालों से मतलब हमारे देश अफ़े हमारे बहुत बड़ा हन्याय चल रहा था और अभी वहां से अंत्रेपनोर आ रहे हैं आरहे हैं गाहोंगों से आरहे हैं इस साल हमने चाय वोशिंग टी ग्लास वशिंग मशीन माले को फंडिंग की कौन सोच सकता था तो यह अपने तरीके से बहुत बड़ा काम है कि पूरी पूरा इंपक्ट अभी तक हम समझ नहीं पाएं लेकिन आगे कुछ साल में समझ में आएगा अपकी में अच्छी लगी कि छोटे शेयर के लोग रहते हैं उनकी फंडिंग में आपका सबसे जादा हाथ हैं मैं दो सीजन की बात करूँ मैं जिस तरह देख रहा हूं क्या है श्क्राइब का खुछ से जनकी फूर्ट पर जो थाप्राइब के पास जोड़े रहते हैं जिनके पास जॉब्स हैं या मेन्मेंस हैं वो तो निका लियूम्यूं तरीका हाव तू रीच फंडर्स हाव तू रीच इंवेस्ट़ रेकिन जो छोटे शेयरों में हैं गा आप काही नहीं मिलेगा, तो आगे कैसे बढ़ेंगे, देखो, सब चीज में, आप कोई से कोई बड़ा काम देख लो, बिजनिस देख लो, स्टार देख लो, फिल्मे देख लो, डिरेक्टर देख लो, आई पी अल क्रिकेटर देख लो, सब की शुरुआत अगर आप मिला, और उन्होंने वो मौके के जरीए आगे निकल गए, अभी इतने करोडों लोग है हमारे देश में, जिनको मौका ही नहीं मिलता है, तो आगे की कैसे सोचेंगे, तो अगर हम एक मौका दे देते हैं, चलो सब को नहीं दे पाते हैं, सब नहीं निकल पाते हैं, लेकिन अगर सब को ये समझ में आ गया, कि अगर मैं करना चाहता हूं, तो मेरे को मौका देने वाले लोग हैं, तो फिर तो बस काम ही हो गया अपना, तो उससे एक आत्म विश्वास जागता है, और आत्म विश्वास की बना आदमी दस कदम नहीं चल सकता है, तो हमारा काम यही है और इसलिए मैं ज्यादा करके सपोर्ट भी नहीं लोगों करता हूं, जिनको मेरी जरूरत है, बाकी जो आए हैं मार्केटिंग करने, वैसे ही उनका वीसी का राउंड रहा है, वो अपना ब्रैंड दिखाने हा गई शार्क टैंक पे, तो मैं क्या फाइदा उनमें इंवेस् किया रिटर्न मिलेगा, मैं क्या चेंज कर सकता हूं, तो इधिक तास्थ रीसें, तैंक यू अम्दाबाद औदली का था तारगेटि, को तो कलवाला मैट जो था है, दोनों टीमों का जो कि अम्जार था, उसमें रहा फर्स्क्यार तो यही हाल अम्दाबाद ने दिली का कि आज बिलकुल रोल रिवर्सल हो गया है, 127 उनको चेस करना है बट टोर्नमेंट का फानल्स हो तो कम से कम ऐसे ही होना चाहिए, you know, you have runs on the board की जो देखने के लिए बेठे हैं लोग, उनको मजा आए माच देखने का So, it is a very very competitive score, Gulshan ने जिस तरीगे से बाटिंगे, रभिशेक ने साथ में वही था बढ़ बीच के middle overs, जो थे important overs, वहां पर विके नो बूस करो, you know, scoring becomes easy So yeah, it is a very competitive score What do you think what is the best part of ACB? All the actors coming together because बहुत सारे actors यहां पर ऐसे हैं जो कि साल में एक बार मिलते हैं जब AC भी होता है और इन फाक्ट मैं इस साल खेलने के लिए हूँ तो I realized because I haven't played in the last 3-4 years at all मतलब पिछली बार भी ज़स टेक दो मार्चेस के लिए आया था and that was two or three years back तो बहुत सारे पुराने दोस्तों से मुलागात होती है सबसे पहले next year देखने मिल सकते हैं आपको जर्सी में on the field ने मैं खेला तो इस बार भी ताप लोग लेट आए हो next year अभी कुछ एक साल बाकी है मेरे कहलने के so yeah definitely I'll be back next year too and IPL की शुरुआ तो इक किस तंप को सपोर्ट गर रहा हूँ यह और मैं हमेशा से चन्नाई का सपोर्ट रहा हूँ तो support तो नी को करूँगा बाकी देखते हैं कैसा परफॉर्म करते हैं तो last year तो नी seems like yeah but see वो तो every career comes to an end one day so but then he has given great service not just to the nation but to his own franchisee too and he's not just a role model he's been a great workhorse for Chennai team for the Indian team so so देखने बात यह है कि उसको देखके जतने बच्चे इंस्पाइर हुए हूँगे उसके करियर के समय में उसमें से कितने हैं जो कि आगे चलके इंडिया के लिए खेलते हैं या फिर किसी फ्रांचाइजी के लिए खेलते हैं वर्की में बात करूँ क्या कुछ आने वाली समय में रिखने मिलीगा anything new project anything coming up अभी मेरे खाल से दो web shows release होने चाहिए in fact एक web show दो web show और एक film मेरे खाल से में जून के आसपास release होंगे वो so just waiting for that और बाखी लिखने का काम चल रहा है जो कि air पर जाते जाते तो time लगेगा because OTT में आपका जो है time बढ़ जाता है post production वगरे बहुत time लगता है so हाँ यह है कि वो television के तरह नहीं कि आपने आज shooting की और शाम को घड़ जाके खुदी को देखा ज्यादा लंबा समय लगता है लेकिन हाँ चीज़ें है lined up जो कि में जून से आनी शुरू होंगे thank you thank you क्राइम है आपिंग में आप आप अ अ क्यों प्रक्षाय बीज़ें आप क्यों अ जाने शारुख खान का जो इस्टारर फिल्म दिलबले दुलहनिया ले जाएंगे की कहानी और साथी जाने फिल्म से जुरी पाच रोचक बाते हिंदी फिल्मों की दुनिया में हर दौर में प्रेम कहानियों पर फिल्में बनती रही है 1930 के दर्शक में देवगास के साथ दर्शकों को एक पीरी की आसफल प्रेमियों की पीरा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ ही प्रेम कहानियों का त्रीकोन खाका बन गया था जिसमें तीन चीज़े हो दी थी, प्रेमी प्रेमी का और उनके मिलने की राम में रोड़ा अठकाने वाला तत्व आज की वालियोट के प्रेम कहानियों में भी इस पॉर्मुले का इस्तमाल होता है कभी ये तत्वा खलनायों के रूप में होता है कभी जाती, प्रदेश, उच्छ, नीच, गरीब अमीर के रूप में 1944 के रदन सूपर हिट थी जिसका नायक गुविंद बेश्व समाज का था तो नायका गौरी राजपुद समाज की 1981 की एक दूजे के लिए तामिल भासी नायक और उत्तर भार्दिय नायके के मिलने में भाषा के साथ प्रदेश बाद रोड़ा बन जाता है बोवी की नायक नायका या मैंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलने में अमीडी गड़ी भी बाधा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इंतहान से गुजरना परता है मध्याधारा में निन्माताओं को मनना रहा है कि प्रेमी प्रेमिका को मिलने से रोपने वाला तत्वर जितना ताकतवर दिखाया जाएगा फिल्म की सफलता के मौकी भी उतने जादा वनेंगे मगर 25 साल पहले 20 ओक्टोबर 1995 को रिलीस हुई दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस फॉर्मियों को हरीश पर पटक दिया ये एक ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायका के मिलने को उच्चनीच अमिरगरी भी प्रदेश बाद जाती या धर्म रोकत ते नजर नहीं आती है उसमें नायका सिमरन का पिता बल्देव सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पिता धरंबिर मलोत्रा खुले विचारों का नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व परंपरा वदी पिता दिखाता तो एम अगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिम्रन जी ले अपनी जिंदेगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व हला थे तरह से फुल में हलात अपने चरम पर पहुचती है हाला कि इस क्लाइमेक से निदेशक आदिते चुपरा के पता याश चुपरा नखुष थे जिस तरह से इंग्लेंड एमरीका समेच विदेश में वैसे भारतिया ने दिलवाली दुलनिया ले जाएंगे को सिराखो पर बैठा लिया है हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभुतपुर्बो है ये अरॉप की खुपसूर्ती और पंजाब की खेतों में लहराती हरियाली से लवरेज दिलवाली दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स आफिस पर इतिहास रज दिया मुंबाई के मराठा मंदिर में ये लगभग 22 सालों तक लगातार दिखाए जाती है इसमें हिंदी फिल्मों का चहरा मोहरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंग्लेंड और केनेडा में वसे पंजावियों का ध्यान में रख कर फिल्म है और उनके गाने बनाने का चलन चल परा फिल्मों में सरसों के खेत लहराने लगे और गानों में पंजावी शब्त कुरी और मुंडे ऐसे आम हुआ की सत्या जैसे फिल्म में मराठी परिवार से अपने यहां होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मलती है वो कुरी इस फर्म की कहानी जितनी दिल्चस्त है उससे ज़्यादा रोचक उसकी शूटिंग से जुरी किस्से है इस खास मौके पर आईए जानते हैं फर्म से जुरी दस खास बाते के बारे में नमबर वन फर्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शारुक फर्म दिलवाले दुलहनिया ले जाएंगी कि सबसे बड़े और लीड रोल के लिए शारुक खान पहली पसंद नहीं थे डाइरेक्टर आदित्य चुप्राइस फर्म में टॉम क्रूस को बतोर लीड कास्ट करना चाते थे उस वक्त तक फर्म का नाम था दा ब्रेव हर्ट दिल विल टेक दा ब्राइट रखा गया था लेकिन आदित्या के पिता याश चुप्रा के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था क्योंकि फर्म रोमांटिक थी और भारतिय दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाते थे कि चौम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफि समझाने के बाद आदित्या पिता के बाद मान गए लेकिन जब यह रोल शारुक को अफर किया गया तो उन्होंने भी इसनी आसानी से शिकार नहीं किया उसके लिए आदित्या चुप्रा को शारुक के साथ चार वार मीटिंग करनी परी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्या के अगली पसंद सैफली खान थे लेकिन शायद किस बच इसी कहते हैं इस फिर्म के जरीए ही शारुक खान को किंग आफ रोमेंस का कितब मिलना था नमबर टू फिर्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिर्म का नाम पहले दब्रेवाट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जवाने के मशूर आदाकार किरन खेर को ये नाम ये इससे ही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्या चुपरा से इसे बदल ले की बात कही तो उन्होंने सुजाब मांग दिया उसके बाद फिर्म का टाइटल दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे किरन खेर के साजिशन पर किया गया था इस बात कर जिकर याश्राज फिर्म स्थरा पब्लीश की गई बूक आदित्या चुपरा रिलीज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में आदित्या चुपरा ने खुद किया है उन्होंने लिखा है किरन जी को ये आइडिया 1974 में आये फिर्म चार मचर शोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब में ने उनसे कहा आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइडिल फाइनल हो गया वैसे टाइडिल काफी लंबा था लेकिन दर्शुकों को ये फिर्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसकी शौर्ट फ्रॉम डिडियल जे कहना भी शुडू कर दिया खासकर उस बक की यू बाओ में दिल वाले दुलनिय ले जाएंगे की जगा डी-डी-ईल्जे कहने का ही चलन था नमबर 3. हॉलिवड की फिल्म से प्रेडित था फ्लॉट सीन फिल्म दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में शारुक खान पर फिल्माया गया मशूर प्लॉट सीन एक हॉलिवड फिल्म से प्रेडिट था साल 1993 में रुलीज क्लींग इर्ट बूत की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन आप फायर के एक सीन से पलट सीन इंस्पायर था फिल्म के निर्मातान निर्देशक आदिते चुपरा ने जब एक फिल्म देखी तो इस टुबूत का उन्हें वो सीन याद रह गया जिसमें एक एक्टर की गर्फ्रेंट जा रही होती है और वो उसे टर्ण होने के लिए कहते है बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन के इंस्पायर होकर राज सिम्रन पर पलट सीन क्रियेट किया अग देया बताया जाता है कि DDLJ की स्क्रीप लिगने में आदित्या चुपरा को केबल एक महिनर का सुमय लगा था उसके साथ ही भारतिय सीने इधियास की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रड्यूस किया था तक्नीकी तोर पर तब से उसे बिहाइंड थ सीन के नाम पर जानते है आदित्या चुपरा की छोटे भाई उद्या चुपरा फिल्म में उनके एसिस्टेंट थे जिन्होंने मेकिंग रेकॉर्ड करने की जिम्मेदारी मली थी नमबर ऊणकि किदार की नाम की कहानी अदितिया चुपरा नेकिया दिुलनिय ले जाएंगे में किदार का नाम राज रखा है जो की बॉल्यूर्ल में सबसे बरेवी सौमन राज राज करफूर कि से प्रेधित था वालिदुलनियों लेजाएंगे में चायरुकChmana किया नाम राज रखाए जो कि बॉलीवोर्ट में सबसे सौओमण राज कृपूर किता प्रταιिद कि फिल्म में उनेका पूरा नाम राजनत था जो कि 1973 की फिल्म बोवी में रिशी कपुट के नाम से प्रेडित था फिल्म की एक सीन में अनुपम खेर शारुक खान को अपने दादा पर दादा की पढ़ाय के नाकामियाभी के किस्से सुनाते हैं और अनुपम खेर के संग अंकिल के नाम है जो की बकाई पढ़ाय में चुडवाद की थी फिल्म में पहनी शारुप खान की खास पेमस लेजर जैके टुदे चोपरा ने कैलिफोर्निया की बेक साफल्स में हाल रेविट्सन के शोरूम से 400 डॉलर में खरीदी थी नंबर 5 आर्मान को ये फिल्म भी मिलते मिलते रहे गई बिग बॉस फेम एक्ट साथ ठुकड़ाय है या मिलते मिलते रहे गई जिसे की फिल्म दिवाना में शारुप खान का रोल उनकों मिल रहा था लेकिन उन्होंने इंकार कर दिया उसी तरह कम दिल्वाले दुलनिया ले जाएंगे में काजोल की किरदार सिम्रान के मंगेतर कुलजीत के रोल के दिए पहले आर्मान कोली से बात की गई थी देकिन आउडिशन वाले दिन परमीट सेटी बुटस जीन साथ वेस्ट को पहन कर आए और स्क्रीन टेस्ट में पास हो गए उसके बाद आर्मान की जगे परमीट को फिल्म में कास्ट कर लिया गया महेंगी लगार के रखना गाने में क पुलावी कपड़े पहनती है उसके बाद उन्होंने सूट का रंग बदलना पड़ा इस परम का एक मशूर गाना तुझे देखा तो यह जाना सरम गुर्वाव में सूटिंग किया गया था शारुखान का जो स्टारर फिर्म दिलबले दुलहनिया ले जाएंगी कि कहानी औ 1930 के दर्शक में देऴदास के साथ दर्शकों को एक फीरीक की आसपल प्रेमियों की पीरा महसूस की 1932 में सिनेमा के बोलने के साथ ही प्रेम कहानियों का त्रीकोन खाका बन गया था जिसमें तीन चीज़े हो दी थी प्रेमी प्रेमी का और उनके मिलने की राम में रोड़ा अठकाने वाला तत्व आज की वॉल्यूट के प्रेम कहानियों में भी इस पॉर्मुले का इस्तमाल होता है कभी ये तत्वा खल नायों की रूप में होता है कभी जाती प्रदेश उच्छ नीच गरीब अमीर के रूप में 1944 के रदन सूपर हिट थी जिसका नायक गुविंद बेश्व समाज का था तो नायका गौडी राजपुत समाज की 1981 की एक दूजे के लिए तामिल भासी नायक और उत्तरभार्दिय नायके के मिलने में भाशा के साथ प्रदेश बाद रोड़ा बन जाता है बौवी की नायक नायका या मेंने प्यार किया के नायक प्रेम और सुमन के मिलने में अमीडी गड़ी भी बाधा बन जाती है और प्रेमियों को कड़े इंतहान से गुजरना पड़ता है मध्याधारा में निन्वाताओं को मनना रहा है कि प्रेवी प्रेमिका को मिलने से रोपने वाला तत्वर जितना ताकतवर दिखाया जाएगा फिल्म की सफल्टा के मौकी भी उतने जादा बनेंगे मगर 25 साल पहले 20 ओक्टोबर 1995 को रिलीस हुई दिल वाले दुलनिया ले जाएंगे ने इस पॉर्मिले को हरीश पर पटक दिया ये एक ऐसी प्रेम कहानी थी जिसमें नायक नायका के मिलने को उच्चनीच अमिरगरी भी प्रदेश बाद जाती या धर्म रोकत ते नजर नहीं आती है उसमें नायका सिमरन का पिता बल्देव सिंग परंपरावादी है तो नायक राज का पिता धरंबिर मलोतरा खुले विचारों का नायक नायका को मिलने से रोकने वाला तत्व परंपरावादी पिता दिखाता तो एम अगर होता नहीं क्योंकि वो तो अंत में कहता है कि जा सिम्रन जी ले अपनी जिन्देगी दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में नायक नायका को मिलने से रोपने वाला तत्वा हलात है स्थीतिया है प्लाट्राम पर दो और ने नायका गती पकरते हुई ट्रेन के दर्वाजे पर खड़ा नायक और सिनेमा हाल में दम साधे वैठे दर्शक इस तरह से फुल में हलात अपने चरम पर पहुचती है हाला कि इस क्लाइमेक से निदेश अकादित्य चुपरा के पता यश चुपरा नखुष थे जिस तरह से इंग्लेंड एमरिका समेच विदेश में वैसे भारतिया ने दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे को सिराखों पर बैठा लिया है हिंदी सिनेमा की दुनिया में अभुतपुर्बो है ये अरॉप की खुपसूर्ती और पंजाब की खेतों में लहराती हरियाली से लवरेज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे ने बॉक्स आफिस पर इतिहास रज दिया मुंबाई के मराठा मंदिर में ये लगभग 22 सालों तक लगातार दिखाए जाती है इसमें हिंदी फिल्मों का चहरा मोहरा बदल दिया इस फिल्म के बाद अमेरिका, इंग्लेंड और केनेडा में वसे पंजावियों का ध्यान में रख कर फिल्में और उनके गाने बनाने का चलन चल परा फिल्मों में सरसों के खेत लहराने लगे और गानों में पंजावी शब्द कुरी और मुंडे ऐसे आम हुआ की सत्या जैसे पल में मराठी पडिवार से अपने यहां होने वाली शादी में गवाया गया सपने में मिलती है वो कुरी इस फिल्म की कहानी जितनी दिल्चस्त है उससे जादा रोचक उसकी शूटिंग से जुरी किस्से है मौके पर आये जानते हैं फिल्म से जुरी दस खास बाते के बारे में नंबर वन फिल्म के लिए पहली पसंद नहीं थे शाड़ू किंक है और लीड रोल केलिए शारुष कंद पहली पसंद नहीं scary डाइरेक्टर आदिते चुप्राइस फिल्म में टॉम क्रूस को बतोर लीड कास्ट करना चाहते थे उस वक्त तक फिल्म का नाम था The Brave Heart Will Take The Bright रखा गया था लेकिन आदितिया के पिता याज चुप्रा के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था क्योंकि फिल्म रोमांटिक थी और भारतीय दर्शकों के लिए बनाई जानी थी इसलिए वो चाहते थे कि टॉम की जगा शारुक को कास्ट किया जाए काफि समझाने के बाद आदितिया पिता के बाद मान गए लेकिन जब रोल शारुक को अफर किया गया तो उन्होंने भी इतनी आसानी से शिकार नहीं किया उसके लिए आदित्या चुप्रा को शारुक के साथ चार बार मीटिंग करनी बड़ी तब जाकर उन्होंने फिल्म साइन किया वैसे यदि शारुक नहीं मानते तो आदित्या के अगली पसंद सैफ अली खान थे लेकिन शायद किस वाच इसी कहते हैं इस फिर्म के जरीए ही शारुक खान को किंग आफ रोमैस का कितब मिलना था नमबर 2 फिर्म का फाइनल टाइटल किरन खेर ने दिया फिर्म का नाम पहले दब्रेवार्ट विल टेक दब्राइट रखा गया था लेकिन अपने जवाने की मशूर अदाकार किरन खेर को ये नाम ये इससे ही नहीं लग रहा था उन्होंने आदित्या चुपरा से इसे बदले की बात कही तो उन्होंने सुजाब मांग दिया उसके बाद फिर्म का टाइटल दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे किरन खेर के साजिशन पर किया गया था इस बात का जिकर याश्राज फिर्म स्थरा पबलीश की गई बूक आदित्या चुपरा रिलीज दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में आदित्या चुपरा ने खुद किया है उन्होंने लिखा है किरन जी को ये आइडिया 1974 में आये फिर्म चार मचर शोर के गाने ले जाएंगे ले जाएंगे दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे सुनकर आया था जब में ने उनसे कहा आइडिया सुना तो मुझे काफी पसंद आया और ये टाइडिल फाइनल हो गया वैसे टाइडिल काफी लंबा था लेकिन दर्शुकों को ये फिल्म इतनी पसंद आई कि लोगों ने इसकी शौर्ट फ्रॉम डीडील जे कहना भी शुरू कर दिया मश्यूर प्लॉट सीन एक हॉलिवड फिल्म से प्रेडित था साल 1993 में रिलीज क्लिंग इट भूत की अमेरिकन फिल्म इन दा लाइन ऑफ फायर के एक सीन से पलट सीन इंस्पायर था फिल्म के निर्माता निर्देशक आदिते चुपरा ने जब एक फिल्म देखी तो इस टुबूत का उन्हें वो सीन याद रह गया जिसमें एक एक्टर की गर्फ्रेंट जा रही होती है और वो उसे टर्ण होने के लिए कहते हैं बाद में DDLJ में उन्होंने इसी सीन के इंस्पायर होकर राज सिम्रन पर पलट सीन क्रियेट किया अग देया बताया जाता है कि DDLJ की स्क्रीप लिगने में आदित्य चुपरा को केबल एक महिनर का सुमय लगा था उसके साथ ही भारतिय सीने इधियास की ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसने अपनी मेकिंग को भी प्रड्यूस किया था तक्नीकी तोर पर तब से उसे बिहाइंड थ सीन के नाम पर जानते हैं आदित्य चुपरा की चोटे भाई उद्य चुपरा फिल्म में उनके एसिस्टेंट थे जिन्होंने मेकिंग रेकॉर्ड करने की जिम्मेदारी मली थी नमबर पोड शारुक खान के किरदार की नाम की कहानी अधित्य चुपरा ने दिलवाले दुलनिय ले जाएंगे में शारुक खान के नाम राज रखा है जो की बॉल्योड में सबसे बरे सौमन राज कपूर किसे प्रेदित था फिल्म में उनका पूरा नाम राजनत था जो की 1973 की फिल्म बोबी में रिशी कपुट के नाम से प्रेडित था फिल्म की एक सीन में अनुपम खेर शारुखान को अपने दादा पर दादा की पढ़ाई के नाकामियाभी के किस्से सुनाते है वह दरसल अनुपम खेर के संग अंकिल के नाम है जो की बकाई पढ़ाई में कुछ खास अच्छे नहीं थे वहीं पहली फिल्म थी जिसमें मंदीरा वेदी ने बड़े परदे पर अपने एक्टिंग केरियर के शुडवाद की थी फिल्म में पहनी शारुप खान की खास पेमस लेदर जैकेट उदय चोपरा ने कैलिफोर्निया की बेक साफल्स में हाल रेविट्सन के शोरूम से 400 डॉलर में खरीदी थी नामबर वाइग आर्मां को ये फिल्म थी मलते म रहे बीग बोस घड़े अक्टर अर्मान धोरी वालिव करकश अbnयथ पेमनेता माना जाता है उन्हों उन्होंने जितने फिर्म की नहीं हैं उसे कई ज्ज्यादा ठुकड़ाय है, यहां मिलते-मिलते रहे गई, जिसे की फिल्म दिवाना में शारुक खान का रोल उनको मिल रहा था रेकिन उन्होंने इंकार कर दिया। उसी तरह कम दिलवाले दुलनिया ले जाएंगे में काजोल के किरदार सिम्रान के मंगेतर कुलजीत के रोल के दिए भी पहले अर्मान कोली से बात की गई थी देकिन आउडिशन वाले दिन परमीत सेटी बुटस जीन्स और वेस्ट कोड पहन कर आए और स्क्रीन टेस्ट में हो गए उसके बाद आर्मन की जगे परमीत को में कास्ट कर लिया गया महेंगी लगार के रखना गाने में काजल के दिए मनीश मलोस्रा ने हड़े रंग का सूट डिजाइन किया लेकिन आधित्या चुप्रा ने कहा कि पंजाबी परिवारों में लड़किया लाल मडूनिया गुलावी कपड़े पहनती है उसके बाद उन्होंने सूट का रंग बदलना पड़ा इस फर्म का एक मशूर गाना तुझे देखा तो यह जानसरम गुर्वाव में सूटिंग किया गया था इसके बाद कै Quantum B झाले को बाइबाब गल्जर का फिर्वड़ा को पलाओ साथ खाइब लाइब बाइब लाइब को दोने पहां कि बाइब को जो एक और ढहुआ खार सकता है झाल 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 यह झाल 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 यह झाल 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 झाल